Good evening dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आप जानते हैं कि कोई भी कोर्स, चाहे वो डिग्री हो चाहे वो डिप्लोमा हो, करने के बाद अधिकांश छात्र छात्राओं की चाहत होती है एक अच्छी सी जॉब पाना। लेकिन वो जॉब या नौकरी करने के लिए एक प्रोसेस से गुजरना होता है। तो पहला जो प्रोसेस होता है वो होता है जॉब के विज्ञापन को पढ़ करके उसमें अप्लाई करना। तो जॉब चाहे गवर्नमेंट की हो चाहे प्राइवेट की हो, उसमें सबसे पहले एक विज्ञापन निकलता है। उस विज्ञापन को पढ़ करके जो योग्य उम्मीदवार होते हैं वो उसमें अप्लाई करते हैं, फिर आगे की प्रोसेस होती है और उनका सिलेक्शन होता है। तो बच्चों, आज के हम इस वीडियो में यही बात करने जा रहे हैं कि जो विज्ञापन निकलते हैं जॉब या नौकरियों के लिए, उनका किस तरीके से आपको पढ़ना सीखना है, विज्ञापन चाहे हिंदी में हो चाहे इंग्लिश में हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रहा हूं कि बहुत सारे छात्र छात्राएं सिर्फ यही गलती करते हैं, शब्दावली को, वोकेबलरी को ना सीख करके वो जीवन भर भ्रमित रहते हैं। और कई सारी जॉब्स ऐसी होती हैं जो उनके सामने, आंखों के सामने रहती हैं और उसको पढ़ नहीं पाते हैं या उनको इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं, उसमें अप्लाई भी नहीं कर पाते हैं और वो एक अच्छी जॉब पाने से चूक जाते हैं। तो आइए मैं एक विज्ञापन का उदाहरण लेता हूं और उसमें मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से जॉब के टर्म्स कौन-कौन से आते हैं, महत्वपूर्ण टर्म्स, और उनको किस तरीके से आपको पढ़ करके समझना है। अब बच्चों देखिए, एक ये विज्ञापन निकला हुआ है दिगंबर जैन पॉलिटेक्निक बड़ौत बागपत उत्तर प्रदेश में। इसमें सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है walkininterview. तो हमको ये टर्म जो है walkininterview बिल्कुल माइंड में बैठा लेना है कि जहां भी walkininterview दिखे इसका मतलब है कि किसी एक निश्चित दिन पर यानी निश्चित तिथि पर बताए गए स्थान पर और एक निर्धारित समय पर योग्य अभ्यर्थियों को उनके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ, फोटोकॉपी के साथ, रिज्यूमे के साथ बुलाया जाता है, उनका इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू के पश्चात तत्काल या फिर कुछ दिनों बाद उनको परिणाम बता दिया जाता है कि आपका सिलेक्शन हो गया है अथवा नहीं हुआ है। तो ये बच्चों walkininterview का टर्म जैसे आया, तो ये जनरली walkininterview टर्म जो होगा ज्यादातर गवर्नमेंट में जो टेम्परेरी वैकेंसी या फिर संविदा पर वैकेंसी निकलती है उनके लिए यूज होता है, या फिर प्राइवेट में भी ज्यादातर जो किसी भी तरीके की वैकेंसीज निकलती हैं तो उनमें walkininterview जो टर्म है, जो शब्दावली है, वो सबसे ज्यादा यूज होती है। तो ये बच्चों आपको माइंड में बैठा लेना। इसके अलावा देखिए ये जो विज्ञापन है ये हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। तो हिंदी वाले जो हिंदी भाषी बच्चे हैं उन वो हिंदी में भी बहुत सारी चीज़ों को विज्ञापन में दी रहती हैं, उनको नहीं समझ पाते हैं, उनका मतलब नहीं समझ पाते, और अंग्रेजी तो बहुत दूर की बात है। तो इसमें बच्चों ये देखिए, जैसे आप देख पा रहे हैं विज्ञापन, इसमें डिग्री धारकों के लिए भी है, डिप्लोमा धारकों के लिए भी वैकेंसी है। तो कुछ टर्म जैसे जो निर्धारित टर्म होते हैं वो हमेशा हर विज्ञापन में आते ही आते हैं, जैसे इसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी अनिवार्य योग्यता, तो इसमें लिखा है as per diploma AICTE norms, यानी एआईसीटी नॉर्म्स जो डिप्लोमा के लिए जो एआईसीटीई के नॉर्म्स है उनके अनुसार होना चाहिए और and UP government aided polytechnic की जो गाइडलाइंस है उसके अनुसार होना चाहिए। इसके अलावा देखिए एक अंग्रेजी में लिखा है जैसे no T A D A shall be paid for attending the interview, यानी कि इंटरव्यू अटेंड करने के लिए कोई भी टी ए डी ए आपको पे नहीं किया जाएगा। अब एक बड़ा महत्वपूर्ण टर्म जैसे प्रपोज्ड इंटरव्यू डेट, यानी इसमें यह चीज बताई गई है कि निर्धारित आपकी तिथि क्या है इंटरव्यू की, तो लिखा है फ्राइडे यानी शुक्रवार को 26 आठ 2022 को 10 ए एम ऑनवर्ड्स, यानी 10 बजे से लेकर के यानी शाम तक जो ऑफिस, ऑफिस टाइमिंग होती है तब तक चलेगा। तो ये बच्चों कुछ ऐसी चीजें हैं। अब जैसे एक महत्वपूर्ण होता है इसमें वेन्यू यानी स्थान क्या है, तो दिगंबर जैन पॉलिटेक्निक बाग बरौद बागपत और ये पिन कोड दिया हुआ है। तो इस तरीके से चीजें और भी बहुत सारी देखिए इसमें अंग्रेजी में यहाँ से अगर आप देखें तो पेमेंट किस हिसाब से होगा तो ये देखिए दिया हुआ है। तो बच्चों मेरे कहने का मतलब ये है कि ये जो शब्द एक बार आप देखिए कोई भी विज्ञापन उठा करके सरकारी भी देखिए, हिंदी का भी देखिए, अंग्रेजी का भी, एक एक आपको शुरू से पढ़ना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा। अंग्रेजी वाले विज्ञापन में जो जो शब्द आ रहे हैं सिर्फ एक बार लिख करके उनका अर्थ लिख लेना है। जैसे वॉक इन इंटरव्यू आपको मैंने बता दी, अब आपके माइंड में बैठ गया, नहीं बैठा तो वॉक इन इंटरव्यू लिख करके अपनी एक कॉपी बना लीजिए, उसमें लिख लीजिए एक बार। उसके बाद जो जो टर्म आ रहे हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन, गाइडलाइंस, इसके अलावा प्रपोज्ड इंटरव्यू डेट, वेन्यू, एक बार यदि आप लिख लेंगे, समझ लेंगे, तो ये शब्दावली बार बार जितने आप देखेंगे विज्ञापन जॉब से संबंधित, ये वॉक इन इंटरव्यू वाले विशेष तौर से या जो सरकारी विज्ञापन भी निकलते हैं, सब में ये शब्द किसी न किसी रूप में यही शब्द आपको बार बार मिलेंगे। तो मेहनत बच्चों एक बार की है, बहुत सारे बच्चे जीवन निकल जाता है, दूसरे ने बता दिया बस जॉब के लिए अप्लाई दूसरे ने कर दिया, उसी ढर्रे में रोबोट की तरह चलते हैं, खुद से ना पढ़ पाते हैं ना समझ पाते हैं। उनके सामने जॉब लिखी रहती है, सामने उनके विज्ञापन लिखा है, फिर भी उसको पढ़ करके नहीं समझ पाते हैं कि ये हमारे लिए है, ब्रांच के लिए एलिजिबल हैं हम कि नहीं है, मतलब पात्र हैं उसमें अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, उम्र सीमा क्या है, एज लिमिट क्या है, कब जाना है, उसमें कुछ फॉर्म की फीस है कि नहीं है। इस तरीके की चीज़ें बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं, मैक्सिमम बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम है। तो बच्चों आप उस भीड़ तंत्र में शामिल मत होइए, एक अलग पहचान बनाइए, एक बार की मेहनत है, कॉपी उठाइए, नए नए विज्ञापन जो इस समय निकले हों सबको देखिए, एक एक विज्ञापन को ध्यानपूर्वक पढ़िए, जो जो विज्ञापन के शब्द आपको मिले उनको लिखते जाइए, उनके शब्दों को सबसे अच्छा कोई हेल्प करने वाला आपकी नहीं, आप गूगल में उस टर्म को डालिए, सर्च करिए कि ये क्या होता है, वॉक इन इंटरव्यू क्या होता है, वो आपको जवाब मिल जाएगा। हिंदी में भी उसका जवाब ले सकते हैं, अंग्रेजी में भी ले सकते हैं। सब जो जो शब्द आपको कठिन लगे, ना समझ में आए, पहले आपने कभी ना पढ़े, उसको एक बार सीख लीजिए, हमेशा के लिए आपकी दिक्कत समस्या सॉल्व हो जाएगी।
और खुद आप देखेंगे कि अब जो भी विज्ञापन आपके सामने आएगा अपने आप सारी चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। तो बच्चों, उम्मीद करता हूं कि मेरी बात आपको समझ आई होगी। मेरे बताए हुए रास्ते पर जो मैं आपको बता रहा हूं आप उसको फॉलो करेंगे, खुद आप उसका रिजल्ट देखेंगे और खुद आप उस चीज़ से एग्री करेंगे कि हाँ, जो मैंने आपको बात बताई है वो बिल्कुल सही है। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आप अच्छे से जो जॉब के विज्ञापन निकलते हैं उनको पढ़ पाने में, समझने में सक्षम होंगे, अप्लाई करेंगे, आपको अपनी जो ड्रीम जॉब है वो आपको मिलेगी। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। इसी तरह के उपयोगी जानकारी के साथ एक नए वीडियो के साथ फिर आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। आप सभी का दिन शुभ हो।